सभी Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा प्रसंग है वर्णमाला का संशोधन। संशोधन यानी रिवीजन। जैसा कि सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे, नीचे दिए गए कार्य को सभी बच्चे अपनी अपनी कच्ची नकल पर करेंगे, यानी अपनी अपनी रफ नोटबुक पर लिखेंगे। शुरू करते हैं। वर्णमाला के दो प्रकार हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर है ग्यारह, व्यंजन है तैंतीस। उसके बाद संयुक्त वर्ण है चार। नीचे दिए गए शब्दों में स्वर के नीचे रेखा खींचकर उस शब्द पर रंग करेंगे। जैसा कि यहाँ शब्द दिए गए हैं और इन शब्दों में से आपको केवल स्वर के नीचे रेखा खींचनी है। रेखा खींचने के बाद आप उस शब्द पर रंग करेंगे। जैसा मैं आपको दिखाती हूँ, पहले शब्द में स्वर है री, तो आप री के नीचे रेखा खींचकर इसमें रंग करेंगे। ऐसे ही दूसरे शब्द में स्वर है ई, तो आप ई के नीचे रेखा खींचकर इस पर रंग करेंगे। मुझे आशा है सभी बच्चे मेरी बात ध्यान से सुन रहे हैं और सभी बच्चे इस कार्य को ऐसे ही पूरा करेंगे जैसा कि मैं आपको सिखा रही हूँ। अगले शब्द में स्वर है उ, तो सभी बच्चे उ के नीचे रेखा खींच के इस शब्द में रंग भरेंगे। ऐसे ही देखें, अगला शब्द है जाओ और इसमें स्वर है ओ, तो आप ओ के नीचे रेखा खींचकर इसमें रंग भरेंगे। ऐसे ही सारे शब्दों में आपको स्वर के नीचे रेखा खींचनी है और फिर रंग करना है। अगला प्रश्न दिया गया है, नीचे दिए गए शब्दों में व्यंजन के नीचे रेखा खींचकर उस शब्द पर रंग करेंगे। जैसा कि पहले प्रश्न में स्वर के नीचे रेखा खींचनी थी, अब दूसरे प्रश्न में आप व्यंजन के नीचे रेखा खींचेंगे। पहले शब्द में तीन व्यंजन हैं, तो हम तीन व्यंजनों के नीचे एक रेखा खींच के इन तीनों में रंग करेंगे। ऐसे ही दूसरे शब्द में तीन के तीन अक्षर ही व्यंजन हैं, तो हम सारे शब्द के नीचे रेखा खींचकर इस पर रंग करेंगे। ऐसे ही तीसरे शब्द में भी चार अक्षर जो है, चार के चार अक्षर व्यंजन है, तो हम चार के नीचे ही रेखा खींचकर इनमें रंग भरेंगे। अगले शब्द में दो शब्द हैं, दो में से एक शब्द व्यंजन है, तो हम व्यंजन के नीचे रेखा खींचेंगे। अगले शब्द में दो शब्द व्यंजन है, एक शब्द स्वर है, तो हम सिर्फ व्यंजन के नीचे रेखा खींचेंगे। बच्चों, जैसे कि मैंने आपको ये कार्य समझाया, आप सभी बच्चे इस कार्य को ऐसे ही पूरा करेंगे जैसा कि मैंने आपको सिखाया। आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। धन्यवाद।